Hello friends, Suniti designs में आप सभी का स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में हम बताएँगे फोर tucks blouse की कटिंग करना। तो ये हमारा मेन फैब्रिक है और ये है हमारा अस्तर वाला कपड़ा। अस्तर वाले कपड़े को हमने अपनी तरफ़ फोल्ड करके रखा है और नीचे से हम कपड़े को सीधा कर लेंगे। लेंथ हमें रखनी है, तैयार लेंथ है हमारी चौदह इंच। तो यहाँ पे हम एक्स्ट्रा एक इंच एक्स्ट्रा लेके पंद्रह इंच रखेंगे। shoulder हैं हमारे साढ़े पाँच इंच, armhole है पौने छः इंच। chest है हमारी चालीस इंच तो चालीस चालीस का चौथा भाग दस इंच लेंगे और दो इंच मार्जिन लेंगे। वेस्ट है हमारी बत्तीस इंच तो बत्तीस का चौथा भाग लेंगे आठ इंच, एक इंच tucks का लेंगे, दो इंच मार्जिन लेंगे। नेक विड्थ लेंगे हम ढाई इंच, लेंथ लेंगे दस इंच। एक बॉक्स सा बना लेंगे, राउंड शेप दे देंगे। डेढ़ इंच पे armhole की शेप देंगे। इसको कट कर लेंगे। बैक बैक पार्ट को ही रख के हम फ्रंट पार्ट की पट कटिंग करेंगे। यहाँ से हम आधा इंच ले लेंगे। हुक हाई की पट्टी अटैच करने के लिए फ्रंट ओपन बना रहे हैं। एक इंच नीचे से एक्स्ट्रा लेंगे फ्रंट पार्ट के लिए और एक इंच हम साइड में लेंगे। फ्रंट पार्ट में हमारी प्लेट्स डलती हैं तो उसके लिए हमें एक एक इंच एक्स्ट्रा चाहिए होता है। इसके बराबर मार्क कर लेंगे।
फ्रंट पार्ट में हम एक इंच की, एक इंच पे शेप देंगे फ्रंट पार्ट में। तीन तीन इंच पे हम belt के लिए निशान लगाएँगे नीचे से। इसको सीधा कर लेंगे। पौने इंच यहाँ से ऊपर के लिए लेंगे। तीन इंच तक हम ऊपर से शेप दे देंगे पौने इंच पे। आधा इंच यहाँ पे लेंगे। यहाँ से आधा इंच पे शेप देंगे। इससे हमारे blouse की फिटिंग बहुत अच्छी आती है। दस इंच पे tucks पॉइंट लेंगे। यहाँ से साढ़े तीन इंच पे लेंगे। नेक विड्थ लेंगे ढाई इंच। लेंथ लेंगे छः इंच। एक बॉक्स बना के राउंड शेप दे देंगे। ये हमारा पाँच इंच है तो हम पाँच आधे पे लगाएँगे ढाई इंच पे। ऐसे ही हम सारी प्लेट्स के निशान लगा लेंगे दो दो इंच की दूरी पे। एक सर्कल सा बना लेना है हमको दो दो इंच की दूरी पे। कट कर लेंगे इसको।
अब हम मेन फैब्रिक पे रख के कटिंग कर लेंगे।